मीटू के खिलाफ वैश्विक रूप से चिड़े अभ्यान के बाद बॉलिवुड भी इससे अच्छूता नहीं रहा और इसके घेरे में कई सलिब्रिटी आ गए पिछले दिपिका पादुकोन और रंबीर कपूर को डायरेक्टर लव रंजन के ओफिस के बाहर देखा गया जिसके बाद खबरे आई कि दिपिका लव की अगामे फिल्म में लीड रोल निभाएंगी लव रंजन संग दिपिका के काम करने की खबर सामने आते ही ट्विटर पर हैश्टाग नौट दिपिका ट्रेंट करने लगा पैंस ने दिपिका से अपील करते वे कहा कि वो मीटू के आरोपी लव रंजन संग फिल्म ना करे दिपिका के फैंस के लिए अब रहत की खबर सामने आई है एक मैगजीन को दिये इंटर्व्यू में जब दिपिका से पुछा गया कि क्या वो किसी ऐसे शक्स के साथ काम करेंगी जिस पर यौन उत्पिरन का आरोप लगा हो जवाब में दिपिका पादकोंड ने कहा नहीं मैं उस शक्स के साथ काम नहीं करूंगी दिपिका का जवाब उन फैंस के लिए रहत भरी खबर है जो चाहते थे कि एक्ट्रस लव रंजन के साथ मुवी ना करे प्यार का पंचनामा के डारेक्टर लव रंजन पर एक महीला ने यौन उत्पिरन के आरोप लगाए थे एक अभिनत्री ने लव रंजन पर गंभीर आरोप लगाते वे कहा था कि वे प्यार का पंचनामा की ओडिशन के दौरान लव की अशलील बाते सुनने के बाद असहज हो गई थी इसके बाद वे ओडिशन छोड़ कर चली गई अभी नेत्री के अनुसार लव ने कहा था कपड़े उतार कर दिखाएं कि वो ब्रा और पैंटी में कैसी दिखेंगी दिपिका के वर्क फ्रंट की बात करे तो शादी के बाद दिपिका पादकोन की छपाक रिलीज होगी मुवी अगले साल जन्वरी में सिनेमा घरों में आईगी इसमें दिपिका असिट अटाक सर्वाइवर लक्षमी अगरवाल का रोल निभा रही है छपाक के बाद दिपिका पती रनवीर सिंग के फिल्म तिरासी में नज़र आएंगी इसमें वे रनवीर की पतनी के रोल में दिखेंगी